Hello everyone, this is Tanu Tiptan और आज हम करने वाले हैं हमारे कॉस्ट अकाउंटिंग का क्वेश्चन पेपर जो कि 2023 के अंदर जो फर्स्ट जनवरी के फर्स्ट वीक के अंदर कंडक्ट हुआ था। आपको पता होगा Kurukshetra university, GJ university, IG university के मोस्ट ऑफ क्वेश्चन जो पेपर है हो चुके हैं। ये वही क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। जो बाकी फर्दर यूनिवर्सिटी है उनके लिए ये क्वेश्चन पेपर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से क्वेश्चन बनकर आए हैं, क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ मैंने निकाली थी उसमें से कितने परसेंट क्वेश्चंस आए हुए हैं, और दो दो हज़ार पंद्रह से लेकर 2022 तक के क्वेश्चन की एक सेपरेट वीडियो निकाली थी, उसमें से कितने क्वेश्चंस आए हुए हैं, वो हम आज इस वीडियो के अंदर चेकआउट करेंगे। और आपको ये भी बताएंगे कि किस तरह से पेपर को अटैम्प्ट करना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि हर एग्ज़ाम के अंदर पेपर को पूरा करना प्लस में स्ट्रैटेजी के साथ पूरा करना, दोनों में फ़र्क होता है। That means कि टाइम मैनेजमेंट भी करना है और आपको प्रॉपर आपको वर्डिंग भी लिखनी जैसे जैसे क्वेश्चंस की स्ट्रेंथ पूछी गई है मार्क्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। देखो आपको सब्जेक्ट कोड निकाल नज़र आ रहा होगा कि fifty eight thirty four zero है, बीकॉम जर्नल और ऑनर्स दोनों के लिए, क्योंकि जर्नल और ऑनर्स होता है हमारे बीकॉम के अंदर। एंड बैच है 2018 2020 का और 2019 2020 का। फिफ्थ सेमेस्टर है, cost accounting B C five zero one है। आपको तीन घंटे का टाइम दिया जाएगा और तीन घंटे के अंदर आपको क्या है अस्सी नंबर का पेपर कंप्लीट करना है, ठीक है। और आपको मैं बता देती हूँ, जैसे कि आपको तीन घंटे दी जाते हैं, एक सौ अस्सी मिनट दी जाती है, तो एक सौ अस्सी मिनट के अंदर आपको केवल दो से तीन मिनट आपको इंस्ट्रक्शन में पढ़ना है। नोट जो आपको गिवन होता है, जैसे कि मैं बता, ये होता है ना कि पहले पांच जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो कंपलसरी है, बाकी के क्वेश्चन आपको पंद्रह पंद्रह नंबर के मिलेंगे। ये इसके ऊपर जस्ट ओनली थ्री मिनट्स लगानी है, ज़्यादा नहीं टाइम वेस्ट करना, ठीक है। पहले कॉस्ट अकाउंटिंग थोड़ा सा टफ है बट इंटरेस्टिंग है ये सब्जेक्ट आपका। देखो क्या लिखा हुआ है, ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी. पहला क्वेश्चन आपका कंपलसरी है, क्या क्वेश्चन है, direct and and indirect cost के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। Difference between standard cost and estimate cost, इनके बीच में डिफ्रेंशिएट करना है। देखो डिफ्रेंशिएट वाला क्वेश्चन है ना, आपको चार नंबर में पूछा है, तो आप इसको पहले इनका मीनिंग लिखना है स्टैंडर्ड कॉस्ट और एस्टिमेट कॉस्ट का, देन उसको टेबुलर फॉर्म के अंदर आप उसको एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाता है आपका what are the aspect of the cost audit. ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, ये शायद तेईसवां चैप्टर है हमारा। मैं आपको बता देती हूँ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ है आपके एग्जाम में, में जाने से पहले उसको ज़रूर देख लेना, क्योंकि मोस्ट ऑफ पेपर आपका वहीं से आया है। कॉस्ट ऑडिट वाला पॉइंट भी मैंने आपको वहाँ पर एक्सप्लेन किया था, और स्टैंडर्ड कॉस्ट जो भी हमने सेकंड क्वेश्चन किया है वो भी क्वेश्चन मैंने उसके अंदर एक्सप्लेन ऑलरेडी किया हुआ है। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, explain the concept of the under absorptions of overhead. Under absorptions का जो पॉइंट है चैप्टर नंबर सेवन है ये, उसके अंदर से आपसे पूछा गया है what do you understand by the inventory control, किस तरह से आप इन्वेंट्री कंट्रोल से आप क्या समझते हैं और किस तरह से इन्वेंट्री कंट्रोल किया जाता है, आप इनको एक्सप्लेन करना है, ठीक है।
अभी देखो चार नंबर में है, पाँच क्वेश्चन है, तो स्टैंडिंग ओनली वन पेज आप ही फिल करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत से बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे, मैसेजेस आ रहे थे कि मैम टाइम पे हमारा पूरा नहीं हुआ, हमारे पास टाइम कम था, हमें आता था। ये एक्सक्यूज़ अब जिनके भी एग्ज़ाम होने वाले हैं उनका नहीं आना चाहिए, क्योंकि मैं आपको बता रही हूँ ये चार नंबर के लिए केवल एक स्टैंडिंग पेज, मतलब कि दोनों साइड से अगर बात की जाए तो दो पेज भरे जाएँगे और खाली खड़ा एक पेज, ठीक है, समझ में आ गया। अब ऐसे पेज फिल करना है, ठीक है। ये जो स्ट्रैटेजी है पहले ही बना के चलनी है, अपनी अपनी यूनिवर्सिटी के पैटर्न के अकॉर्डिंग, अपनी यूनिवर्सिटी के द्वारा जो सीट दी जाती है उनकी शीट के अकॉर्डिंग आपको मेंटेन करके रखना है, राइट। अब यहाँ पे देखो सेक्शन बी आ चुका है। सेक्शन बी क्या कह रहा है, attempt any four questions, each questions carry fifteen marks, ठीक है जी। हाँ एक बात और, अभी एक अलग यूनिवर्सिटी है, इसी के साथ मैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का भी क्वेश्चन पेपर आपको अपलोड करूंगी और एक और यूनिवर्सिटी है, डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन पेपर मैं आपको अवेलेबल करवाऊंगी। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर करना कि सभी बच्चों की हेल्प हो जाए, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, जो आपका अब आठ क्वेश्चन में से कोई भी आपको चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the cost accounting, very important and most repeated question है, ठीक है। आपको स्टेट ब्रीफली एक्सप्लेन करना है, इसके ऑब्जेक्टिव एक्सप्लेन करने हैं, इसके इंपॉर्टेंस एक्सप्लेन करने हैं, किसके, कॉस्ट अकाउंटिंग के, ठीक है। देखो ये जो क्वेश्चन है ना बेसिक है, हर बार एग्जाम में पूछा गया है। मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जब मैंने 2015 से लेकर 2022 तक की पूरी सीरीज डाली थी ना क्वेश्चन पेपर की, कॉस्ट अकाउंटिंग की, वहाँ पर ये क्वेश्चन हर बार आता, what is cost accounting, what is cost accounting, साथ में functions, features, principle, objective, importance, ठीक है। तो इस चैप्टर को बिल्कुल करके जाना, फर्स्ट चैप्टर ही है ये। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what is the procedure of the purchasing the inventory. क्या प्रोसेस रहने रहती है जब हम क्या करते हैं, इन्वेंट्री को परचेज करते हैं, जब अपने स्टॉक को परचेज करते हैं, वो प्रोसेस को आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। अब आ जाता है आपका ये प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, ठीक है। देखो प्रैक्टिकल पढ़ने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाएगा तो मैं इसको शो कर रही हूँ, आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे दिखाई हुई है position of the stock and purchase for the month of April 2022 as under material stock on purchase भी दे रखी है, स्टॉक ऑन सॉरी परचेज नहीं है, स्टॉक ऑन एक चार एक अप्रैल 2022 का दे रखा है और इकतीस चार दो हज़ार बाईस का दे रखा है। परचेजिंग ड्यूरिंग दिखा रखी है, ठीक है, कैसे क्या परचेज किया है। ये मटेरियल वेरिएंस वाले चैप्टर से है, ठीक है। क्या क्या कैलकुलेट करना है आपको, calculate the following variance, material price variance निकालना है, मटेरियल यूसेज वेरिएंस निकालना है, मटेरियल यील्ड वेरिएंस निकालना है और मटेरियल मिक्स वेरिएंस निकालना है, टोटल मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस निकालना है, ठीक है। ये आपका मटेरियल वेरिएंस का क्वेश्चन है। देखो प्रैक्टिकल क्वेश्चन ना प्रोसेस वाले चैप्टर से आता है, कॉस्ट यूनिट वाले से चैप्टर से आता है, राइट। अब यहाँ पे वेरिएंस मटेरियल वेरिएंस वाले चैप्टर से आ चुका है।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ देखोगे तो आराम से पता चल जाएगा कौन से चैप्टर करके जाने हैं। बहुत से बच्चे पैनिक होते हैं कि क्योंकि कॉस्ट अकाउंटिंग किसी को समझ में आता है, नहीं आता, तो इसलिए आप सभी स्टूडेंट्स के लिए ये छोटी सी हेल्प है मेरी तरफ से कि आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ निकाल दी गई है आपके लिए। ये देखो, अब नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन है, ये भी आपका प्रैक्टिकल है, ठीक है। आपको नीचे इंफॉर्मेशन दे रखी है प्रॉफिट एंड लॉस की, ठीक है। वर्क इन प्रोग्रेस अकाउंट है, फिनिश गुड्स अकाउंट है, फैक्ट्री ओवरहेड है, ये सभी एक्सपेंसेस दे रखे हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वेजेस का। Then इसके बाद आपका यहाँ पर आपको ये सारे एक्सपेंसेस दे रखे हैं, ठीक है। अब हिंदी में भी देख लीजिए बच्चे, आप वीडियो को पॉज करके आराम से देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये फिफ्थ प्रैक्टिकल हो, फिफ्थ जो क्वेश्चन है जो प्रैक्टिकल का था वो हो गया कंप्लीट। अब बात करते हैं हमारे सिक्स्थ क्वेश्चन की। क्या कह रहे हैं, थ्योरी का है। देखो अभी तक हमने चार क्वेश्चन कर लिए, दो प्रैक्टिकल आए हैं, दो थ्योरी के आए हैं बड़े बड़े क्वेश्चन में जो कि पंद्रह पंद्रह नंबर के। अब तीसरा थ्योरी का आ रहा है, क्या कह रहा है, define selling overhead and distribution overhead. Selling overhead और डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड को आपको डिफाइन करना है और साथ में आपको चार एग्जाम्पल देने हैं दोनों के, सेलिंग ओवरहेड के भी और डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड के भी। क्या कह रहे हैं, explain how selling overhead are allocated to product. कैसे सेलिंग ओवरहेड जो है प्रोडक्ट को बांटता है, एलोकेट करता है, ठीक है, आवंटित किया जाता है। ये आपका पंद्रह नंबर में पूछा गया है, थ्योरी का है। नेक्स्ट आपका है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट से क्वेश्चन पूछा जाता है। तीन क्वेश्चन, तीन चैप्टर तो कंपलसरी है, आपको देखने को मिले ही मिलेंगे। कॉन्ट्रैक्ट का चैप्टर है, प्रोसेस कॉस्टिंग वाला चैप्टर है और यूनिट जो कॉस्ट यूनिट वाला है ना, टेंथ और इलेवन चैप्टर, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखो कॉन्ट्रैक्ट वाले चैप्टर के अंदर आपसे पूछा गया है एक contract account with the following information आपको दे रखी है, मटेरियल परचेज दे रखी है, मटेरियल सप्लाई कब हुआ था, मटेरियल रिसीव कब हुआ है कॉन्ट्रैक्ट बी वाले को, और वापस में रिटर्न में कितने गए हैं। तो आपको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट ये सभी इसके अंदर प्रिपेयर करनी है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, जब भी कोई प्रैक्टिकल कर रहे हो तो कीप नो, जो नोट लिखा जाता है ना, वर्किंग नोट लिखा जाता है, ये ज़रूर लिखना क्योंकि एग्जामिनर के सामने एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है आपका। डी एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, difference between normal and abnormal idle time. देखो आइडल टाइम वाला क्वेश्चन है ना, ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हुआ है, तो इसलिए बोल रही हूँ 2015 से लेकर 2022 तक के जो Question Paper की सीरीज़ डाली थी ना कंटिन्यूस, उसको ज़रूर देखना कि आपको पता चल जाए कि क्वेश्चन किस तरह से बनकर आ रहे हैं, किस तरह से नहीं बनकर आ रहे। क्योंकि Question Paper आपको किस तरह से हेल्प कर रहा है, क्योंकि बहुत से बच्चे ये पूछते हैं कि मैम ये कौन सी यूनिवर्सिटी का, मैम ये कौन सी यूनिवर्सिटी का है। ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन मत पूछना, क्योंकि Question Paper आपको ये हेल्प करता है कि पेपर बन के कैसा आ रहा है, क्वेश्चन किस तरह से मोल्ड हो रहा है, क्वेश्चन की क्या टफनेस रहने वाली है, ठीक है। तो पेपर आपको इस तरह से हेल्प प्रोवाइड कर रहे हैं।
तो यहाँ पे आपको पंद्रह नंबर में लिखना है, तो स्टैंडिंग फोर पेजेस कम से कम होने चाहिए, ठीक है। अब आ जाता है नाइन्थ क्वेश्चन, क्या कह रहा है, define the term standard costing, explain with reason why the industrial concern should introduce standard costing system. ठीक है, ये भी आपका थ्योरी का है। आपके यहाँ पर पांच थ्योरी के क्वेश्चन आए हैं, दो आयो दो हैं, तीन प्रैक्टिकल आए हैं, राइट, हाँ तीन प्रैक्टिकल आए हैं, ठीक है। ये था आपका कॉस्ट अकाउंटिंग का क्वेश्चन पेपर जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। नेक्स्ट वीडियो आपके लिए कॉस्ट अकाउंटिंग की ही आएगी, सप्लाई चेन में मतलब जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं ना उन सभी की आपको क्वेश्चन पेपर अवेलेबल हो जाएंगे। So please question paper channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बच्चों के पास सबके पास शेयर कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल का, हमारी पूरी टीम का यही मोटिव है कि सभी बच्चों की हेल्प हो जाए, ठीक है। All the very best, thank you for watching this video, have a nice day.